जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, zindgi bane aassan, zindgi bane aassan, zindgi bane aassan.
ओम शांति। स्वागत है आपका हमारे प्रोग्राम zindgi bane aassan में। दोस्तों, वक्त और टीचर दोनों ही सिखाते हैं, लेकिन इतना ही अंतर है उन दोनों के बीच में कि वक्त जो है वो इम्तिहान लेकर सिखाता है और टीचर जो है वो सिखा करके इम्तिहान लेते हैं। इस खूबसूरत बात के साथ आज के प्रोग्राम की हम शुरुआत करते हैं। हमारे साथ है dr. Prem Massand ji. Om Shanti.
Om Shanti.
Welcome to our show. Doctor साहब, अ, बात कर रहे हैं हम वक्त की। अब वक्त में भी कई बार ऐसा होता है कि हम ज़िंदगी की राह पर चलते-चलते वक्त को भी दोषी ठहराने लगते हैं और उससे क्या होता है, कहीं ना कहीं एक डर पैदा होने लगता है अपने अंदर में कि पता नहीं कल क्या होगा। ये जो इनसिक्योरिटी है कल को लेकर के, इसे कैसे भरा जाए?
Fear एक नॉर्मल इमोशन है लाइफ का।
जी।
दो इमोशन जो पूरे लाइफ को कंट्रोल करते हैं, एक तरफ है लव, एक तरफ है फियर। अब फियर एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल इमोशन है, हर एक के अंदर आता है।
जी।
जैसे जैसे हम देख रहे हैं टाइम में परिवर्तन आ रहा है, समय में, और इस परिवर्तन में हर कोई अपने आप में सेटल्ड हो रहा है, सेल्फ सेंटर्ड पर्सनालिटी आ रही है, और उसके कारण जो उसका सपोर्ट सिस्टम है वो काम नहीं कर रहा है।
जी। हम्म। करेक्ट।
तो इसके कारण वो डर, फियर आ रहे हैं। और फियर थोड़ा बहुत तो नॉर्मल है, पर अगर ये फियर डोमिनेट करने लगे तो ब्लॉकेजेस पैदा करता है।
ओके।
और फियर दो तरह के ही होते हैं, रियल और अनरियल।
ओके।
रियल यानी रैशनल फियर, जो ऑलमोस्ट 98-99% रहते हैं और इरेशनल अनरियल फियर 1% से भी कम होते हैं।
हम्म। ओके।
पर हम क्या करते हैं, उन अनरियल फियर को अपने अंदर डालकर जीते हैं। और जैसा आपने कहा, सबसे बड़ा डर अभी यही हो रहा है, क्या होगा मेरा, मेरे साथ क्या होगा।
ओके। कि कल क्या होगा? करेक्ट।
अनसर्टेनिटी बढ़ रही है और इनसिक्योरिटी बढ़ रही है। तो इसका भी कारण कहीं ना कहीं हम देखें, उसके अंदर जो थॉट्स चल रहे हैं उसके कारण आ रहा है। एक एनवायरनमेंट में जैसे नेगेटिव थॉट्स का पैटर्न बनता जा रहा है और वो पैटर्न कब एंट्री कर रहा है पता नहीं।
करेक्ट।
एक वो एनवायरनमेंट में जो क्रिएट हो रहा है और वो अंदर आ रहा है। अब उसके कारण हर एक में कहीं ना कहीं वो फियर एंट्री मार रहे हैं।
क्रिएट होता है। एग्जैक्टली।
अब कारण अलग-अलग हो सकते हैं उसके, किसी को फ्यूचर का है, किसी को रिजेक्शन का है और किसी को एंटिसिपेशन का है।
हम्म।
जब वेट करता है उसमें भी फियर आता है, एम्बरेसमेंट का है।
हम्म। फियर है।
तो ये सब तरह-तरह के फियर उसमें रहते हैं और मेरे ख्याल से बचपन से ही आते रहते हैं।
करेक्ट। जी। डॉक्टर साहब, अ, फियर की जब हम बात करते हैं, फियर के अंदर में ये भी देखा गया है कि, अ, लोग किसी भी छोटी सी छोटी चीज़ को भी इतना बड़ा बना देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर कोई सोच, अगर आप कोई चीज़ अगर आपको नहीं मिल रही है या वो चीज़ आप तक पहुंच नहीं पा रही है, तो वो इनसिक्योरिटी और वो जो फियर उस चीज़ को लेकर के होता है, ये बढ़ता जा रहा है लोगों के अंदर में।
हम्म, हम्म।
इसे कैसे रोका जाए?
जैसा मैंने कहा कि सेल्फ सेंटर्ड होने के कारण और सपोर्ट सिस्टम वीक होने के कारण इन सब की एंट्री हो रही है।
जी। करेक्ट।
और स्टार्टिंग पॉइंट है कहीं ना कहीं उसका खुद का नेगेटिव थॉट जो उसके अंदर साइकिल को घुमा रहा है।
करेक्ट।
तो उसको कम करने के लिए हमें ही खुद को, अपने आप को एम्पावर करना पड़ेगा और रोज़ अपने से पॉजिटिव बात करना पड़ेगी। तब जाकर हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जो फाइल्स क्रिएट हुई हैं उनको हम ठीक कर सकते हैं, क्योंकि उसका इलाज केवल यही है, रिप्लेसमेंट। ये फियर बचपन से आए हैं, प्रोबेबली पेरेंट्स हैं, एनवायरनमेंट है, फ्रेंड्स हैं, सोसाइटी है, कल्चर है, इन सबसे उसने टेक ओवर किया है अनकॉन्शियसली, कॉन्शियसली।
हम्म। जी।
अब जो ये पैटर्न अंदर क्रिएट हो गए हैं, वो डीप डाउन रहते हैं और न चाहते हुए भी हमारा पहला थॉट नेगेटिव ही रहता है किसी भी घटना को देखकर, सिचुएशन को देखकर।
एग्ज़ैक्टली.
तो अब हमें और फियर कैसे आए? बाय लर्निंग। बार बार हम उसको लर्न करते हैं, रिपीट करते हैं, रिवाइज करते हैं, तो वो एक डीप डाउन लेवल तक आते हैं। तो अब अनलर्न करना पड़ेगा completely.
Completely, completely from start.
तो पहले तो हाँ, पहले तो जो पैटर्न बने हैं उसको हम हटा नहीं सकते हैं, पर उसके अगेंस्ट मेरे को कुछ नया प्रोग्राम देना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा।
क्या कर सकते हैं? ओके,
जब कभी भी आए वो थॉट तो उसी समय उसको रोकना पड़ेगा पहला।
ओके।
जैसे ही मेरे को लग रहा है थॉट आ रहा है, नेगेटिव थॉट आ रहा है, फियर आ रहा है, तो बॉडी में भी परिवर्तन आता है।
हुँ,
और फियर में देखा गया ब्लड हमारा ब्रेन में न होकर ज़्यादा हमारे दोनों लेग्स में आ जाता है, पाँव में आ जाता है।
करेक्ट।
तो जो हमारा डिसीजन पावर है, निर्णय शक्ति है, परखने की शक्ति है, वो कम हो जाती है और हमारे बॉडी में कुछ सिम्टम आना शुरू होते हैं। हार्ट बीट बढ़ती जाती है, हमारी इंटेस्टाइन मूवमेंट्स में परिवर्तन आता है और पेन जैसा फील होता है, कंस्ट्रिक्शन जैसा फील होता है। तो इन सब में अगर आ रहा है मेरे को आइडेंटिफाई करना और उसी समय कुछ नया थॉट देना, समर्थ शक्तिशाली विचार उसको देना है, रिप्लेस करना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो तब वो पैटर्न धीरे धीरे कमज़ोर होगा और इसकी प्रैक्टिस करनी है। एक दिन में तो होगा नहीं, क्योंकि जो पैटर्न बना है अंदर वो बार बार इमर्ज हो रहा है, स्मृति में आ रहा है।
जी,
तो मेरे को उसकी रोज़ प्रैक्टिस करनी है, दिन में दो बार तीन बार, कि मैं शक्तिशाली हूँ, सब कुछ ठीक है, यानी कुछ पॉजिटिव थॉट्स अपने को रोज़ देने हैं। तो फिर नेक्स्ट टाइम जब वो फाइल खुलेगी तो पॉजिटिव फाइल भी खुलेगी, हम्म, दोनों खुलेंगे, नेगेटिव भी खुलेंगी, पर वो नेगेटिव इतना हार्म नहीं करेगी, पॉजिटिव उसको रिप्लेस करेगी।
अच्छा, अब डिसाइड करना है। ओके।
तो मेन गेम है इसमें हमारा खुद से कम्युनिकेशन।
अभी इसमें अ, एक और पहलू आता है।
हम्म
कई बार ऐसा देखा गया है कि अगर फ़ियर है अंदर में, तो उस मोमेंट आप बहुत नेगेटिव ही सोचते हैं।
हम्म हम्म
आप कितना भी चाहेंगे उस वक़्त कि आप पॉज़िटिव सोचें, ये बहुत मुश्किल हो जाता है।
करेक्ट।
तो ऐसे सिचुएशन में अपने आप को किस तरह से अफ़र्म करें कि जो ये प्रॉब्लम है, जो फ़ियर है, वो हट जाए?
हम्म हम्म।
जैसा आपने कहा, पहला पैटर्न तो वही खुलता है, क्योंकि हम ऐसे समय में जी रहे हैं जहाँ नेगेटिव बहुत हो रहा है और हम लोग मीडिया एक्सपोज है, हम लोग देख भी रहे हैं और सुन रहे हैं, तो ये दोनों सेंसेस हमारे फाइल्स को क्रिएट कर रहे हैं।
करेक्ट, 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 ओके,
जो इंफॉर्मेशन इनपुट हो रहा है आँखों के द्वारा, कानों के द्वारा, वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में फाइल क्रिएट कर रहा है।
करेक्ट.
और वो बार बार हम उसको खोल रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, तो वो और स्ट्रांग होता जा रहा है।
हम्म,
जितना मैं जैसे अपने बारे में बोल रहा हूँ कि ठीक नहीं हूँ, ये बीमारी है, ये खाने से मेरे को ये तकलीफ होती है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, पैटर्न को और स्ट्रांग कर रहा हूँ।
ओके,
और वो थॉट क्योंकि नेगेटिव थॉट जा रहा है, तो मेरा जो सराउंडिंग एनवायरनमेंट है वो भी, ऑरा जो मेरा है वो भी नेगेटिव बन गया।
वो भी नेगेटिव। ओके,
तो फिर जैसे पैटर्न खुलेगा, ऑरा भी कहेगा हाँ ये होता है तेरे साथ, तो पूरा वो होगा ही होगा।
तो ये सब मेरी सोच पर डिपेंड करता है, आप ये कहना चाह रहे हैं?
हम्म, हाँ, हम्म, डेफिनेटली ये सब हमारी थिंकिंग का ही प्रोडक्ट है।
ओह my God! ओके,
हमारा जो भी हो रहा है उसका प्रोडक्ट थॉट्स के कारण हो रहा है। यानी मैं कहूँ कि लाइफ का लाइफ प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट का कारण है थॉट्स, थिंकिंग। तो इसीलिए हमारे पूरे थिंकिंग पैटर्न को हमें ठीक करना पड़ता है,
इतना मतलब करेक्ट,
क्योंकि ऑरा भी बन गया, एनवायरनमेंट भी बन गया और अंदर है ही, तो तीनों एक साथ काम करते हैं।
जी।
जब ये नेगेटिव थॉट खोलता है, एक सिंगल नेगेटिव थॉट पूरे सर्कल को खोलना शुरू कर देता है।
अब ऐसे में
तेरे साथ यही हुआ था, हाँ होगा, तो सब वो क्वेश्चन चलते रहते हैं।
हाँ, पुराने फाइल्स भी सारे एक साथ मिक्स अप होकर के और फिर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं।
हम्म, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
डॉक्टर साहब अ, रिलेशनशिप्स की बात करें अगर, रिलेशनशिप्स आज इतने ज़्यादा अ, कॉम्प्लिकेटेड हो गए हैं कि हम खुद नहीं जान पाते कि किस तरह से हम इससे बच पाएँ। आज जब हम बात करते हैं अ, किसी भी व्यक्ति की, कोई भी रिलेशनशिप की, चाहे वाइफ हस्बैंड का रिलेशनशिप हो या बच्चे और मम्मी का रिलेशनशिप हो, इसमें भी एक फ़ियर सा आता जा रहा है कि क्या ये व्यक्ति मेरे साथ हमेशा रहेगा?
हम्म हम्म
क्योंकि अ, सच कहे तो किसी का कोई भरोसा नहीं है आज ज़िंदगी में, कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं होता।
हम्म
तो ये जो एक फ़ियर है कि मेरे जो अपने हैं, ये मुझसे कहीं दूर ना चले जाएँ, इस फ़ियर का क्या करें?
हम्म हम्म
क्योंकि ये फ़ियर अ, जैसे आप अभी कह रहे हैं, जैसा मैं सोचूँगी वैसा ही हो जाएगा।
हम्म हम्म
तो ये तो फ़ियर है मतलब नेगेटिव सॉ नेगेटिव थॉट है और उस नेगेटिव थॉट को पॉज़िटिव कैसे करें?
हम्म।
ये भी एक बड़ा फियर है और वो मैंने कहा कि रहता ही है, 10% 20% तो रहेगा ही।
जी।
पर उसको हम कम कर सकते हैं कि मेरा जो इस समय पैटर्न चल रहा है वर्तमान में, सब कुछ ठीक है।
जी। जी।
हर समय, हर सेकंड को, हर मोमेंट को हम केवल पॉजिटिव रखें कि इस समय, इस सेकंड सब कुछ ठीक है।
अभी। अभी। ओके.
तो जैसा जैसा प्रेजेंट हमारा ठीक होता जाएगा तो फ्यूचर भी ठीक होगा। मेरा वर्तमान ही फ्यूचर क्रिएट कर रहा है।
Oh my God! This is such a big pressure क्योंकि अ, सुन के ही कैसा लगता है कि मेरा जो प्रेज़ेंट है, वो मेरा फ्यूचर क्रिएट कर रहा है।
मेरा प्रेजेंट, हाँ, हम्म, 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 हाँ, वो क्रिएट कर रहा है, क्योंकि हम ही डायरेक्टर हैं, राइटर हैं पूरे गेम का। तो
सच में क्या हम खुद हैं? क्योंकि अ, ऐसे भी तो कहते हैं कि भगवान ने सब कुछ बनाया है, भगवान तय करता है।
हमारे हम्म, हम्म,
तो अ, किस हद तक ये सही है कि मैं मेरे जो थॉट्स हैं, ये क्रिएट कर रहे हैं?
हम्म, दोनों पैटर्न हो सकते हैं। मैं एक्सेप्ट करता हूँ आपका भी कि उन्होंने क्रिएट किया, परमात्मा ने क्रिएट किया, पर हमें मालूम नहीं कि क्या क्रिएट किया।
हुँ। करेक्ट हाँ, that is the main thing, that is the biggest fear कि उन्होंने क्या क्रिएट किया है, क्योंकि हमें तो पता नहीं है कि क्या होने वाला है।
main problem. और हर सेकंड में नॉन से अननोन जा रहा हूँ।
करेक्ट।
अभी नॉन है और नेक्स्ट सेकंड अननोन है।
अननोन।
अब नॉन से अननोन की एंट्री हर समय है, हर सेकंड है, हर रिलेशनशिप में, मैरिज में है।
करेक्ट।
किसी को नहीं मालूम क्या होने वाला है, फिर भी मैरिजेस होती हैं, रिलेशनशिप बनते हैं, एक होप लेकर हम जीते हैं।
हुँ। हुँ।
और होप एक ऐसा फैक्टर है जिसके कारण हम मूव करते हैं लाइफ में और फियर को भी ओवरकम करते हैं। तो जितना हम इस वर्तमान को ठीक करते जाते हैं, जो मेरे हाथ में है, बाकी मेरे हाथ में नहीं है क्या पैटर्न लिखा हुआ है, नेक्स्ट सेकंड का प्रोग्राम क्या है परमात्मा का।
नहीं। करेक्ट। करेक्ट।
तो मैं, मेरे हाथ में ये सेकंड ही है, मैंने इसको ठीक किया कि इस समय मैं ठीक हूँ, तो वो थॉट्स जनरेट होकर वाइब्रेट करेगा।
हुँ।
और जितना मैंने ये जनरेट किया प्रेजेंट वाला थॉट, वही मेरा फिर फ्यूचर क्रिएट कर रहा है, वही मेरा ऑरा क्रिएट कर रहा है और वही मेरा एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है। तो जो मेरे हाथ में है मैंने कर लिया। इसीलिए हमारे यहाँ एक बहुत अच्छा थ्योरी है brahmakumaris की, उसमें हम लोग को सिखाया गया कोई भी काम करने के पहले, कोई भी जगह जाने के पहले, बड़ी दादी सिखाती थी, पहले पाँच मिनट बैठकर उस जगह को वाइब्रेशन दो। ट्रेन में जा रहे हैं, फ्लाइट में जा रहे हैं, मैंने बैठकर पहले वाइब्रेशन दिया, पॉजिटिव वाइब्रेशन दिया कि सब कुछ ठीक है, मैं जा रहा हूँ, बैठा हूँ और पहुँच रहा हूँ।
हम्म।
तो जो मेरे हाथ में मैंने कर लिया, तो जो अनवांटेड फियर है, इनसिक्योरिटी है, वो नहीं रहेगी, नहीं रहेगी।
हम्म। नहीं रहेगी। अच्छा।
मेरे साथ एक दूसरा विचार दे देते हैं कि मेरे साथ परमात्मा है, गॉड इज विथ मी, तो वो एक सपोर्ट का काम करता है मेरे साथ, कंपनी, क्योंकि अकेलेपन में ही डर लगता है जब हम अकेले हैं।
हम्म। सही बात है।
और जैसे ही उसको कंपनी में क्रिएट किया कि वो मेरे साथ है, तो वो फियर कम तो होगा। और जब हम बिलीव कर रहे हैं, आपकी थ्योरी को मैं मानूं कि सब कुछ बनाया है, तो जब उसने बनाया है तो उसके ऊपर मैंने छोड़ा
हम्म। वो बनाया है। करेक्ट। हम्म।
कि उसने जो लिखा है अच्छा लिखा है, परमात्मा है, भगवान है और मेरे लिए लिखा है, तो उसमें जो भी हो रहा है हर सीन अच्छा है। तो दोनों थ्योरी को कंबाइन कर लिया, लॉजिक, रैशनल और इरेशनल, दोनों थ्योरी को मैंने फ्यूजन में लाया, जो मेरे हाथ में है और जो नहीं है। फेथ क्रिएट किया, होप क्रिएट किया, तो फिर इनसिक्योरिटी और डर कम रहेगा, क्योंकि वो हर समय है ना हमारे साथ।
ओके। पर हो करेक्ट।
प्रॉब्लम इनसिक्योरिटी का, फियर का, और वो मैंने कहा जैसे थोड़ा बहुत रहेगा ही रहेगा, पर हम उसको कम कर रहे हैं,
हम्म।
एंटीसिपेट पहले से नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सबसे बड़ा डर व्यक्ति का रहता है एंटीसिपेशन।
हम्म।
जब मैं वेट कर रहा हूँ, डॉक्टर का वेट कर रहा हूँ, इंटरव्यू का वेट कर रहा हूँ, ट्रेन में चढ़ने का पहले का वेट कर रहा हूँ, उस समय स्ट्रेस लेवल सबसे ज़्यादा होती है वेटिंग पीरियड में।
ओके।
तो उस समय मैं अपने को थॉट्स दे रहा हूँ कि सब कुछ ठीक है, ट्रेन टाइम पर आ रही है, मैं बैठा हूँ। तो अपने अंदर जो थॉट्स का रिएक्शन चल रहा है, रिस्पॉन्स चल रहा है नर्वस सिस्टम में, वो कम होगा, पैनिक लेवल कम होगा।
वो ठीक।
क्योंकि जैसे ही मैं पैनिक लेवल लाता हूँ, इरेशनल लाता हूँ, क्या होगा, कैसे होगा, तो पूरा बॉडी का सिस्टम नेगेटिव डायरेक्शन में जाता है और फिर और हम पैनिक हो जाते हैं।
हम्म। ओके।
जैसे कहीं भी लोग भागते हैं, कुछ हुआ, ब्लास्ट हुआ, कुछ प्रॉब्लम आया, तो लोग भागते हैं और उस भागदौड़ में ज़्यादातर नुकसान होता है जब व्यक्ति पैनिक में होता है।
इंक्रीज। हम्म। करेक्ट।
एक सेकंड अगर वो थोड़ा सोच कर जाता है, किस डायरेक्शन में जाना है, क्या हुआ है, तो वो बेटर उसके चांसेस रहते हैं। तो यही हमें सीखते हैं मेडिटेशन से।
ओके।
खुद से हम कम्युनिकेट करते हैं और मन को एश्योरेंस देते हैं। मन का डर कहाँ से कम होता है? एश्योरेंस से।
जी।
मन कहना माँगता है जब हम उसको कहते हैं सब कुछ ठीक है, डर मत,
How beautiful, how beautiful.
क्योंकि डरा कौन रहा है?
मन ही डरा रहा है।
मन ही डरा रहा हूँ।
करेक्ट,
तो मन को ही मेरे को वो लाना, कंट्रोल करना, और कंट्रोल करना है उसको क्या कहना है, बच्चे जैसा, डर मत, सब कुछ ठीक है।
करेक्ट। खुद को खुद ही।
हम्म, खुद को खुद ही करना।
ओके।
मेरा मन मुझे डरा रहा है तो मैं अपने मन को ही एश्योरेंस दे रहा हूँ, उसको क्रिएट कर रहा हूँ कि डर मत, सब कुछ ठीक है।
करेक्ट। हम्म।
तो मन हमारा कहना मानता है, तब वो हमारे कंट्रोल में आता है। पूरा गेम होता है ये एक सेकंड का, मेरे ख्याल से एक सेकंड से भी कम का।
अच्छा।
फियर, पैनिक और फियर, ठीक है, इतना फास्ट होता है, क्योंकि जो इंफॉर्मेशन जाती है वो मिली सेकंड से भी कम चली जाती है।
Correct,
fear नोइंगली अननोइंगली हमारे में आ रहा है।
करेक्ट.
जो मैंने देखा, फ्लाइट्स को देखा, फ्लाइट में प्रॉब्लम आया, गायब हो गई, तो वो सब डर कहाँ इकट्ठा हो गया? मेरे डाटा बैंक में, memory, memory data bank में, और वो पड़ा हुआ है।
That is lower brain, lower brain. ओके.
और अब मेरे पास थॉट आया, सिंगल थॉट आया फ्लाइट का, तो वो डाटा बैंक भी खुलेगा जो मैंने देखा है, और मुझे डराएगा।
जी। हम्म।
तो वो कलेक्टिवली हमारे में फियर पैदा करते हैं।
ओके।
और कहीं ना कहीं हम अपनी पोजीशन को लूज करने के कारण भी डर आ जाता है। व्यक्ति जितना अटैच होता है, पजेसिव होता है, चाहे अपने शरीर से, चाहे रिलेशनशिप से,
हम्म।
चाहे जॉब से, तो उसको खोने का डर आता है।
हम्म।
हम लोगों का नेचर क्या हो गया है कि ये दुनिया परमानेंट है, हर चीज़ परमानेंट रहेगी, ऐसा है ही नहीं। अब ये दुनिया टेम्पररी है और उसमें परमानेंट कुछ नहीं है। जितना दिया गया है उतना हमें प्ले करना है, और कितना दिया गया है, कहाँ तक दिया है, हमें नहीं मालूम। तो उस गेम को हमें अच्छी तरह प्ले करना है। तो अटैचमेंट भी हमें तकलीफ देता है, डर देता है, इनसिक्योरिटी देता है अटैचमेंट।
अटैचमेंट भी।
इसीलिए हमें डिटैच होकर, साक्षी होकर गेम को खेलना है
ओके।
कि मैं साक्षी होकर पूरे गेम प्लान को देख रहा हूँ। और परमात्मा ने भी यहाँ बताया कि पूरा ये गेम है और तुम एक एक्टर हो, और एक्टर का काम है आकर प्ले करना, नाटक पूरा हुआ और जाना। तो मेरा किसी से अटैचमेंट इमोशनली, साइकोलॉजिकली नहीं होगा। मेरा केयर रहेगा, सबको मैं केयर दे रहा हूँ, पर मैं उससे ट्रैप में अटैच नहीं हो जाऊंगा। और दुख का कारण ही है अटैचमेंट, कहीं किसी से भी, चाहे इस चेयर से हो, चाहे पोजीशन से हो। तो वो अगर हम डिटैच होकर गेम खेलते हैं तो वो डर नहीं आएगा, क्योंकि मुझे मालूम है कोई भी चीज़ यहाँ परमानेंट नहीं है, आई है तो जाएगी।
करेक्ट।
तो ये मेरे अंदर आ गया, टेम्पररी दिया गया है, मुझे अच्छी तरह प्ले करना है, तो मैं उससे डिटैच हो गया, साक्षी हो गया।
करेक्ट।
और साक्षी होकर जब हम प्ले करते हैं तो खुशी रहती है, क्योंकि जैसे एक सिनेमा में भी अलग-अलग एक्टर होते हैं, पार्ट प्ले करते हैं, कुछ सीन अच्छे होते हैं, कुछ ठीक नहीं होते हैं, हमें तकलीफ देते हैं।
जी।
इसी तरीके से इसमें भी है, तकलीफें तो होगी पर हम उसको ठीक कर रहे हैं,
करेक्ट। डॉक्टर साहब, आज हमने इतनी सारी बातें सीखी जिसमें मुझे सबसे खूबसूरत बात ये लगी कि हम सभी एक्टर्स हैं और हम अपना रोल प्ले कर रहे हैं।
प्ले कर रहे हैं।
अगर रोल प्ले कर रहे हैं तो फिर एक उससे डिटैच होकर अगर देखेंगे तो फिर वो ड्रामा की तरह लगेगा, एक खूबसूरत ड्रामा की तरह। Thank you so much doctor साहब, thank you for coming in the show. दोस्तों, आज हमने क्या जाना, डर जिसके बारे में हम सोच करके भी डर जाते हैं। आज जब हम बात करते हैं डर की, उसके अंदर अगर हम ये महसूस करने लगे कि उसका रियल कॉज क्या है, तो आप महसूस करेंगे कि आप उसे चेंज भी कर सकते हैं। तो डर का जो मेन जड़ है उसे अगर आप समझ लेंगे तो आप महसूस करेंगे कि आपके अंदर एक अलग शक्ति आ जाएगी, आप उसे फेस कर पाएंगे और अपने डर पर जीत हासिल कर पाएंगे। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में zindgi bane aassan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।
Zindgi Bane Aassan. Brahmakumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu Road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven. Zindagi Bane Aassan at godlywood studio dot O R G.
जिंदगी की राह में कहीं खो गया इंसान, मंजिलें मिल जाएंगी जरा खुद को ले तू जा। हौसलों को कर बुलंद होंगे पूरे अरमान, मुश्किलें मिट जाएंगी वो चेहरों पर मुस्कान, वो चेहरों पर मुस्कान। राजयोग के तू राज को जान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान, जिंदगी बने आसान।